आप सभी लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे कि जो आपके इस तरह के इंडेक्स होते हैं ना, इनसे क्वेश्चंस दो तीन क्वेश्चंस आपके हर परीक्षा में आते रहते हैं और फिर भी आपको यकीन नहीं है तो आप लोग अपने जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, आप लोगों को मालूम ही चल जाएगा। ठीक है, लेकिन याद रखिए अभी तक अपडेट जितने भी हुए हैं उन्हें हम लोग देख रहे हैं। अगर आगे चल के कोई अपडेट होता है तो उसे आप लोग नीचे लिख देना, या इसमें भी आपको लगता है कि ये गलत है, वैसे गलत नहीं होगा लेकिन फिर भी आपको लगता है कि गलत है क्योंकि गलती तो हो जाती है, तो आप लोग उसे भी करेक्ट करके नीचे लिख सकते हैं। और याद रखिए इस तरह के क्वेश्चन यहाँ तक आप लोग देखिए सिविल सर्विस यानी कि U P S C prelims में भी आ जाते हैं, state state P C S, M P P S C, Bihar Rajasthan P C S, Uttar Pradesh P C S, Chhattisgarh P C S, और यहाँ तक आपके S S C, bank, railway और भी एग्जाम होते हैं, शिक्षक भर्ती, एस आई, दरोगा, इनमें भी आपका पूछ लेता है। तो कहीं क्वेश्चंस ऐसा नहीं है कि कहीं छूट जाता हो, बड़े अच्छी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले तो क्वेश्चन यही बनता है कि इन्हें जारी कौन करता है, भारत का कौन सा नंबर है और पहले नंबर पर कौन सा है, समझ रहे हैं आप लोग। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग global cyber security index twenty twenty one दो हज़ार इक्कीस, ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी index दो हज़ार इक्कीस। तो इसे जारी कौन करता है? इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के द्वारा जारी किया जाता है। या तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा कि जो आपका ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स है इसे जारी कौन करता है, तो आप लोगों को वहां टिक लगा देना है या बता देना है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन। और इसमें पहला नंबर किसका रहा है? अमेरिका का। पहला नंबर मुझे लगता है कि आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, और याद रखने को आपकी अगर आपके पास मेमोरी है खाली तो आप लोग आगे भी लग, रखते रख लेना। ठीक है, दूसरे नंबर पर आप देखेंगे यूनाइटेड किंगडम हो गया, सऊदी अरब हो गया, तीसरे नंबर पर आपका एस्टोनिया हो गया, और भारत का नंबर दसवें नंबर पर है। भारत किस नंबर पर है? दसवें नंबर पर है। ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में अमेरिका पहले नंबर पर है, भारत का कौन सा नंबर है? दसवां। आगे है आपका दूसरा global startup ecosystem index, global startup ecosystem index दो हज़ार इक्कीस। तो इसे जारी कौन करता है? स्टार्टअप बिलिंग। ठीक है, इसमें पहले नंबर अमेरिका और भारत का बीसवां है इजराइल। क्या है? भारत का कौन सा नंबर है? बीसवां। बाकी आप लोगों को देखना है तो आप लोग पढ़ते रहा करिएगा इन्हें। ठीक है, लेकिन मुझे लगता है कि जहां तक आपका पहले नंबर पूछेगा या फिर भारत का पूछेगा या कौन जारी करता है ये पूछ सकता है।
अगला है आपका हमारे सामने सतत विकास रिपोर्ट, सतत विकास रिपोर्ट ये दो हज़ार इक्कीस। तो इसे जारी कौन करता है? संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क। कौन जारी करता है? संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क। और इसमें पहले नंबर पर स्वीडन। भारत का कौन सा नंबर है? एक सौ बीसवां। कुल देश इसमें कितने थे? एक सौ तिरानवे। ठीक है, भारत का कौन सा नंबर है? एक सौ बीस, पहले नंबर पर स्वीडन। ठीक है, अगला है आपका वैश्विक शांति सूचकांक दो हज़ार इक्कीस, वैश्विक शांति सूचकांक दो हज़ार इक्कीस। तो इसे जारी किसने किया है? ऑस्ट्रेलियाई think tank institute for economics and peace के द्वारा जारी किया गया है। इसमें पहला नंबर आइसलैंड, पहला नंबर आइसलैंड, अंतिम नंबर अफगानिस्तान। लेकिन भारत का सबसे महत्वपूर्ण है, भारत का एक सौ पैंतीसवें नंबर पे हम लोग वैश्विक शांति सूचकांक में हम लोग एक सौ पैंतीसवें नंबर पर हैं, एक सौ पैंतीसवें नंबर पर हैं। ठीक है, और आप सभी जानते हैं कि शांति आप देखते रहते हैं, हमारे यहाँ शांति दिखती ही नहीं है। और ये पंद्रहवां संस्करण है आपका, और इसमें कुल कितने देश शामिल थे? एक सौ तिरसठ देश शामिल किए गए थे। एक सौ तिरसठ में आपका एक सौ पैंतीसवां नंबर है। ठीक है, यानी कि बुरी ही स्थिति है एक तरह से आप कह सकते हैं। अगला है हमारे सामने वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक दो हज़ार इक्कीस। तो इसे कौन जारी जारी करता है? I am D. पहले नंबर पर कौन है? स्विट्जरलैंड। और भारत का तैंतालीस, फोर्टी थ्री। और कुल कितने देश इसमें शामिल थे? चौसठ। भारत का आप लोगों को याद रखना है कितना? फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक में। फिर आप देखिए एस डी जी index दो हज़ार बीस इक्कीस, और इसे आप जानते हैं कि नीति आयोग जारी करता है। और आप सभी लोग ये भी जानते होंगे कि योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आपका नीति आयोग आया हुआ है एक जनवरी सन दो हज़ार पंद्रह में। ठीक है, तो इसमें प्रथम स्थान पर कौन है? केरल। प्रथम स्थान पर कौन है? केरल। ठीक है, और बाकी अपने राज्यों को भी आप लोग याद रख सकते हैं, लेकिन अंतिम स्थान पर बिहार, अंतिम स्थान पर बिहार। केंद्र शासित प्रदेश में शीर्ष पर कौन है? सबसे टॉप पर चंडीगढ़। ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। बिहार की स्थिति आप जानते हैं कि बुरी ही रहेगी, और केरल आप जानते हैं कि अधिकतर index आपको जो निकलते हैं उसमें केरल ही आप लोगों को टॉप में देखने को मिलेगा। लिंग अनुपात, लिंग अनुपात के मामले में देख लीजिए, शिक्षा के मामले में देख लीजिए, स्वास्थ्य के मामले में देख लीजिए, तो केरल आपको अच्छा स्टेट है, आप सभी जानते हैं उसके बारे में, और नहीं जानते हैं तो आप लोग गूगल करिए, सर्च, बहुत कुछ जानकारी मिलेगी। ऐसा माना जाता है कि जब आपके उत्तर भारत में जाति, धर्म, समुदाय इस तरह के वोट पड़ते थे इस तरह के मुद्दों पर, तब आपके केरल में शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार के नाम पर वोट पड़ते थे। तो उसका रिजल्ट आपके सामने देख भी सकते हैं। तो इसमें आप लोग याद रखिए केरल पहले नंबर पर, अंतिम बिहार। इसे कौन जारी करता है? नीति आयोग, नीति आयोग। अगला है आपके सामने एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक दो हज़ार बीस इक्कीस। तो इसमें आप लोग पहले नंबर पर कौन देखेंगे? मध्य प्रदेश, एम पी। एम पी की राजधानी भोपाल है, ठीक है। तो याद रखिए प्रथम स्थान पर मध्य प्रदेश, एम पी। फिर है आपका question the global the global liveability index दो हज़ार इक्कीस, इसमें शीर्ष पर इसे जारी कौन करता है? Economics intelligence unit. और इसमें आप लोग देखेंगे टॉप पर ऑकलैंड शहर न्यूजीलैंड का, ठीक है। फिर आपका वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस, तो इसमें टॉप पर आपको इंडोनेशिया, भारत का चौदहवें नंबर पर। और इसमें याद रखिए टोटल एक सौ चौदह देशों को शामिल करके इस इंडेक्स को बनाया गया था, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चैरिटी एड फाउंडेशन के द्वारा ये जारी किया जाता है, ये भी याद रख सकते हैं। लेकिन याद रखिए भारत चौदहवें नंबर पर है। फिर है आपका ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस, इसमें भारत का नाम खराब ही होगा क्योंकि आप देखते हैं स्किल्स कितनी है हमारे पास। तो इसे जारी कौन करता है? कोर्सेरा। इसमें टॉप पर आपको देखने को मिलेगा स्विट्जरलैंड। भारत का कौन सा नंबर है? सड़सठ। भारत सड़सठवें नंबर पर, भारत सड़सठवें नंबर पर। प्राइम ग्लोबल सिटीज इंडेक्स, इसमें आप देखेंगे शेंजेन चीन का पहले नंबर पर है और भारत बत्तीस, नई दिल्ली किस किस नंबर पर है? बत्तीस, थर्टी टू। अक्षय ऊर्जा देश का आकर्षण सूचकांक, अक्षय ऊर्जा देश का आकर्षण सूचकांक, अमेरिका पहले नंबर पर, भारत तीसरे, भारत तीसरे। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार इक्कीस, यानी कि आप कहिए कि मीडिया यानी कि प्रेस को कितनी स्वतंत्रता मिली हुई है, आपके देश में कितनी मिली हुई है, ये इससे आप लोग भली भांति परिचित हैं, ठीक है। और आप देखते हैं कि एक बार आप लोग सच लिख दीजिए किसी के बारे में, कल ही आपको मालूम चल जाएगा। इसमें आपके एक सौ अस्सी देशों को शामिल करके इस इंडेक्स को तैयार किया गया था और नॉर्वे नॉर्वे पहले नंबर पर आपको देखने को मिलेगा। भारत का नंबर कितना है? एक सौ बयालीस। भारत का नंबर एक सौ बयालीस। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत एक सौ बयालीसवें नंबर पर है, भारत एक सौ बयालीसवें नंबर पर है। और आप सभी जानते हैं कि नॉर्वे नॉर्वे है, बहुत सारे इंडेक्स आते हैं, उसमें आप देखते होंगे कि नॉर्वे टॉप पर आपको देखने को मिलेगा। असली लोकतंत्र अगर कहें आप लोग तो वहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि आप देखेंगे जितनी आज़ादी होगी उसी हिसाब से आप देखेंगे लोकतंत्र को आप लोग देखेंगे ना, तो विश्व प्रेस फ्रीडम स्वतंत्रता सूचकांक में भारत एक सौ बयालीस। फिर आपका लैंड रिकॉर्ड सर्विसेज index, ये आप देखेंगे National Council for Applied and Economic Research के द्वारा जारी किया जाता है और मध्य प्रदेश इसमें टॉपर आपको देखने को मिलेगा, एम पी टॉपर देखने को मिलेगा, M P number one. World air quality report इसे कौन जारी करता है? I Q air के द्वारा। सबसे प्रदूषित शहर हॉटन, ये कहाँ देखने को मिलेगा? चाइना में। भारत का सबसे प्रदूषित शहर गाजियाबाद, कहाँ देखने को मिलेगा? उत्तर प्रदेश में। शहर की बात करें, अगर शहर में पूछे तो हॉट हॉटन चीन का सबसे प्रदूषित शहर है। और भारत की अगर हम लोग शहर की बात करें तो गाजियाबाद उत्तर प्रदेश का शहर। अगर आपसे पूछे कि सर्वाधिक प्रदूषित राजधानी दिल्ली, सर्वाधिक प्रदूषित राजधानी दिल्ली, और सबसे प्रदूषित देश बांग्लादेश, हमारा पड़ोसी। भारत का इसमें टोटल नंबर क्या है? तीसरे नंबर पर है हम। कितने? तीसरे नंबर पर, ठीक है। अगला है क्वेश्चन हमारे सामने, एक तरह से क्वेश्चन ही तो है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स, इसे आप लोग विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट भी कहते हैं। तो ये सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा जारी की जाती है। इसमें आपके एक सौ उनचास देशों को शामिल किया गया था। पहले नंबर पर आप लोग फिन फिनलैंड देखेंगे और भारत का एक सौ उनतालीसवां नंबर है, भारत का एक सौ उनतालीसवां नंबर है, ठीक है। और एक बात याद रखिए, एक तरह से आप लोग इसे इस तरह से भी ले सकते हैं कि मान लीजिए कि आपकी क्लास में एक सौ उनचास बच्चे हैं, उनमें से हमारा नंबर, आपका नंबर कितना है? एक सौ उनतालीसवां। तो आप समझ सकते हैं कि आपकी स्थिति क्या बनी हुई है। और आप देखते हैं कि जिसके चेहरे को आप लोग सुबह से देखिए शाम तक लटका हुआ मिलेगा, तो इंडेक्स में कहाँ सुधार मिलेगा, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखिए, एक सौ उनतालीस। महिला कारोबार और कानून रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस यानी कि दो हज़ार इक्कीस, इसे वर्ल्ड बैंक के द्वारा, विश्व बैंक के द्वारा जारी किया गया। एक सौ नब्बे देश शामिल हैं, लेकिन प्रथम स्थान पर आप देखेंगे कि दस देश शामिल हैं: Belgium, Canada, Denmark, France, Ireland, Iceland, Latvia, Luxembourg, Portugal, Sweden. लेकिन भारत को आप लोगों को याद रखना होगा, एक सौ तेईसवें नंबर पर है भारत, भारत एक सौ तेईसवें नंबर पर। लास्ट में क्या करेंगे कि एक बार रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका भारत को ही केवल बता देंगे, क्योंकि अधिकतर मामले में आप देखेंगे भारत से ही क्वेश्चंस आते हैं कि भारत का कौन सा नंबर है, ठीक है। फिर आपका हुरोन इंडिया वेल्थ रिपोर्ट, इसे जारी कौन करता है? हुरोन इंडिया। सर्वाधिक करोड़पति राज्य महाराष्ट्र, दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश, तीसरे नंबर पर तमिलनाडु, फोर्थ नंबर पर कर्नाटक, पांचवें नंबर पर गुजरात। तो ये आप लोग टॉप पर कौन सा है? महाराष्ट्र। और वैसे भी आप जानते हैं महाराष्ट्र में सबसे सब कुछ तो आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। बड़े बड़े उद्योगपति देख लीजिए, आर्थिक राजधानी भी आप लोग कहते हैं मुंबई को महाराष्ट्र। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक तो याद रखिए हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा तैयार की गई, एक सौ चौरासी देशों को शामिल किया गया था। पहले नंबर पर सिंगापुर है, भारत का नंबर एक सौ इक्कीस। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत एक सौ इक्कीसवें स्थान पर है, ठीक है। फिर आपका फिर आपका फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट, ये आपका संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा जारी की गई थी। पहले नंबर पर आपका चीन है, भारत का नंबर दूसरे स्थान पर, भारत दूसरे नंबर पर। फिर है आपका एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक, तो ये आपकी इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा जारी की जाती है। इसमें टोटल आपके ग्यारह देश शामिल किए गए थे। सिंगापुर पहले नंबर पर देखने को मिलेगा, भारत दसवें नंबर पर मिलेगा, भारत दसवें नंबर पर। इसे भी आप लोग बड़े अच्छे से याद रखिए, क्योंकि आप देखते हैं कि दो साल लगभग होने जा रही है, दो हज़ार बीस भी पूरा आपका और दो हज़ार इक्कीस भी मुझे लगता है कोरोना में ही चला जाएगा, तो इससे हो सकता है क्वेश्चन आ जाए। कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स इंडेक्स, इसे किसने जारी, संस्था ने चाल वो किया हुआ है, बनाया हुआ है, जारी किया है, लोवी इंस्टीट्यूट सिडनी ऑस्ट्रेलिया की संस्था है। इसमें टोटल आपके अंठानवे देश शामिल किए गए थे। पहले नंबर पर आपका न्यूजीलैंड है, भारत का नंबर छियासी, छियासी, भारत का नंबर छियासी, ठीक है। आगे है आपका ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स, इसे कौन जारी करता है? सैन्य शक्ति रैंकिंग। तो ग्लोबल फायर पावर के द्वारा इसे बनाया जाता है और इसमें एक सौ अड़तीस देश शामिल किए गए थे। अमेरिका आपका पहले नंबर पे है, भारत को कौन सा नंबर मिला हुआ है? चौथा, फोर्थ नंबर पे आपका भारत, भारत फोर्थ नंबर पर। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, इसे आप जानते हैं नीति आयोग ने जारी किया है। दस सत्रह प्रमुख राज्यों में प्रथम स्थान पर आपका कर्नाटक है और दस पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों में प्रथम स्थान पर आपका हिमाचल प्रदेश है। नौ शहरी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में प्रथम स्थान पर आपका दिल्ली है। क्या है? दिल्ली है, ठीक है, दिल्ली है। अभी आप लोगों को बताना है करंट में कि आपके कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं और कितने राज्य हैं आपके, क्योंकि आपने देखा है कि कई राज्यों को अलग कर दिया गया, कई को जोड़ के एक बना दिया गया, तो आप लोग बताना है आपको। फिर है आपका विश्व स्वतंत्रता क्या है? विश्व में स्वतंत्रता, इसमें आपको बताना है। तो अमेरिकी गैर सरकारी संगठन फ्रीडम हाउस ने इसे जारी किया है। फिनलैंड, नॉर्वे, स्वीडन प्रथम स्थान पर देखने को मिलेगा। भारत को आपको अट्ठासी नंबर, भारत अट्ठासी नंबर पर। Q S world university ranking, इसमें आप देखेंगे सम्मिलित संस्थानों की बात करें तो एक हज़ार के करीब देखने को मिलेगी। प्रथम स्थान किसे मिला है? मैसाचुसेट्स प्रौद्योगिकी संस्थान, ये यू एस ए की है। भारत में देखेंगे आप लोग तो प्रथम, भारत में प्रथम स्थान भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे को मिला है। लेकिन भारत के स्थान की बात करें तो एक सौ बहत्तरवें नंबर पर भारत, एक सौ बहत्तरवें नंबर पर। Hurun global research global rich list, rich list अमीरों की, तो इसमें आपके अड़सठ देशों के बत्तीस सौ अट्ठाईस अमीर अरबपति शामिल किए गए हैं। प्रथम स्थान पर आप देखेंगे टेस्ला के प्रमुख एलोन मस्क, ये पहले नंबर पे हैं। भारत के आठवें मुकेश अंबानी, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, क्या रखिएगा, याद रखिएगा। इंटरनेशनल इकोनॉमिक रिसिलियंस, इसमें आप देखेंगे P H D chamber of commerce and industry ने इसे तैयार किया है। जर्मनी पहले नंबर पर, भारत आपका दूसरे नंबर पर, भारत दूसरे नंबर पर। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, इसे आपका German Watch New Climate New Climate Institute and Climate Action Network के द्वारा जारी की जाती है। और याद रखिए पहले नंबर पर किसी को नहीं मिला है, यानी कि आप कह सकते हैं कि टॉप थ्री आपके खाली बने हुए हैं। स्वीडन को चौथे नंबर पर मिला हुआ है, लेकिन आप कह सकते हैं कि सबसे टॉप पर कौन है? स्वीडन। एक तरह से आप मान लीजिए कि आपकी क्लास में सौ बच्चे हैं और आप कह दें कि आपकी टीचर रख दें कि अगर जिसके पंचानवे नंबर आते हैं सौ नंबर के पेपर में से, उसे पहला स्थान दिया जाएगा। और आप देखेंगे कि किसी आपकी क्लास में किसी के भी पंचानवे नंबर नहीं आते हैं, तो आप समझ रहे हैं कि वो पहली जगह खाली बनी रहेगी। लेकिन वैसे अगर टॉप की कहें तो आप में से जिनके चौरानवे होंगे, तिरानवे होंगे, सबसे ज़्यादा होंगे उसे कह देंगे, ठीक है। तो यही हाल है। लेकिन इसमें भारत का नंबर दसवां नंबर है। भारत का कौन सा है? दसवें नंबर पे। Henley passport index Henley and partners के द्वारा जारी किया जाता है। एक सौ दस इसमें आपके दस देश शामिल किए गए। जापान पे पहले नंबर पे है और भारत का नंबर पचासी, पचासी, यानी कि सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट किस देश का है? जापान का, ठीक है। जापान के लोगों को अधिक फायदा होता हुआ। फिर है आपका वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक, तो इसमें इसे जर्मन वॉच के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें आपके दस देश शामिल किए गए थे। पहले नंबर पर कौन है? मोजाम्बिक। भारत का नंबर सात, भारत का नंबर सात। फिर है आपका ease of living index twenty twenty, तो आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने इसे जारी किया है। सम्मिलित शहरों की बात करें तो एक सौ ग्यारह देखने को मिलेंगे। पहले नंबर पर आपका बेंगलुरु देखने को मिलेगा, अंतिम स्थान पर शिमला, अंतिम स्थान पर शिमला, ठीक है। फिर आप देखेंगे आपका है इंडिया इंडिया जस्टिस रिपोर्ट, तो इसे इसे आपने टाटा ट्रस्ट के द्वारा जारी किया गया था। पहले नंबर पर आपका महाराष्ट्र, दूसरे पर तमिलनाडु, पहले नंबर पर महाराष्ट्र, ठीक है। फिर आप देखेंगे मानव स्वतंत्रता सूचकांक, मानव स्वतंत्रता सूचकांक, देखिए याद रखिए भले बीस के हैं, अभी तक दो हज़ार इक्कीस के आंकड़े आए नहीं हुए हैं, तो आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस दो हज़ार बीस के ही आंकड़ों से पूछे जा सकते हैं, इसलिए शामिल किया गया है, ठीक है। तो इसे जारी कौन करता है? Cato Institute of Fraser Institute America के द्वारा। इसमें आपके एक सौ बासठ देशों को शामिल किया गया था। न्यूजीलैंड पहले नंबर पर है। भारत का नंबर कौन सा है? एक सौ ग्यारह। मानव स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का नंबर एक सौ ग्यारह, कितना? एक सौ ग्यारह। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक, इसमें याद रखें Institute for Economics and Peace के द्वारा जारी किया जाता है। एक सौ तिरसठ देशों को शामिल किया गया था। अफगानिस्तान पहले नंबर पर है और भारत आठवें नंबर पर है। और आप सभी जानते हैं कि अफगानिस्तान में मालूम ही नहीं चलता है कब बम फट जाता है, कब क्या हो जाता है, तो आप समझ सकते हैं। वैश्विक स्थित जोखिम सूचकांक ये आपका स्ट्रेस इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया जाता है। उत्तर कोरिया पे पहले नंबर पर, भारत सतहत्तर। भारत को कौन सा नंबर मिला है? सेवेंटी सेवन, सतहत्तर। फिर है आपका मानव पूंजी सूचकांक, मानव पूंजी सूचकांक, तो जुलाई तक याद रखिए इसमें आंकड़े अपडेट हैं, आगे जो आते हैं बदलते रहते हैं, उन्हें आप लोग बदल लेना। मानव पूंजी सूचकांक तो ऐसे आप लोग विश्व Bank जारी करता है। एक सौ चौहत्तर देशों को शामिल किया गया था। सिंगापुर आपका पहले नंबर पर है, भारत को एक सौ सोलहवां स्थान मिला है। कितना? एक सौ सोलहवां। फिर है आपका India happiness report, India happiness report, तो राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में बात करें तो प्रथम स्थान मिजोरम का है। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर अगर हम लोग देखें, बड़े राज्यों में पंजाब आप देखेंगे, छोटे राज्यों में मिजोरम, और केंद्र शासित प्रदेशों में बात करें तो अंडमान निकोबार द्वीप। तो आप देखेंगे यहाँ के लोग काफी खुश हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे मानव विकास सूचकांक, तो इसे आप देखते हैं कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा जारी किया जाता है। एक सौ नवासी देशों को शामिल किया गया था। नॉर्वे पहले नंबर पर है, भारत का एक सौ इकतीसवां है, भारत का एक सौ इकतीसवां। फिर है आपका पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक, तो इसमें आप देखेंगे एल विश्वविद्यालय के द्वारा जारी किया जाता है। एक सौ अस्सी देशों ने शामिल हुए थे इसमें। डेनमार्क पहले नंबर पर है, भारत का कौन सा नंबर है? एक सौ अड़सठ। यानी कि आप देखेंगे अभी तक जितने भी इंडेक्स दिखाई दिए भारत की पोजीशन खराब ही चलती है, ठीक है। और इसी से आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि आपके देश की कहाँ क्या पोजीशन है, ठीक है। फिर है आपका भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक, और आप देखते हैं इसे कौन जारी करता है? Transparency international. Bharat को एक भारत इसमें छियासी पर है। पहले स्थान पर आप देखेंगे डेनमार्क और न्यूजीलैंड देखने को मिलेगा। सबसे कम भ्रष्टाचार आपको डेनमार्क, न्यूजीलैंड में देखने को मिलेगा। भारत में आप देख सकते हैं छियासी। और आप सभी लोग भली भांति जानते हैं कि अगर आपको कोई काम करवाना है बिना रिश्वत के हो जाए, बहुत बड़ी बात है, बहुत ईमानदारी की बात है। आप लोगों ने सुना था कि लोकपाल आया, सब कुछ खत्म हो जाएगा भ्रष्टाचार, ईमानदारी ही ईमानदारी होगा, कुछ नहीं हुआ, ठीक है। इसमें टोटल एक सौ अस्सी देश शामिल हुए थे, ठीक है। फिर आप देखेंगे वैश्विक लोकतांत्रिक सूचकांक, और आप देखते हैं कि हम लोग विश्व गुरु भरने की दम भरते रहते हैं, वो कहते हैं हम सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश हैं, लेकिन आप लोगों को यह मालूम चल जाएगा इसे कौन जारी करता है? The economist intelligence unit. इसमें आपके एक सौ सड़सठ देशों को शामिल किया गया था। नॉर्वे पहले नंबर पर है, भारत को तिरपनवां स्थान मिला है, भारत को तिरपन, फिफ्टी थ्री। और आप सभी लोग भली भांति जानते हैं, यहाँ भी भली भांति जानते हैं कि आपको मौलिक अधिकार मिले हुए हैं, आप लोग उनका उपयोग करिए, आपको उठा के जेल में डाल दिया जाता है। तो आप समझ रहे हैं लोकतंत्र का मतलब कहाँ रह गया। तो इसीलिए आप देख रहे हैं कि भारत को तिरपनवां स्थान मिला हुआ है। विश्व खुशहाली रिपोर्ट आपकी दो हज़ार इक्कीस की आ चुकी है, ठीक है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी की जाती है। एक सौ अस्सी देशों को शामिल किया गया था। नॉर्वे इसमें पहले नंबर पर, भारत एक सौ बयालीसवें नंबर पर, भारत एक सौ बयालीस नंबर पर। इसे भी हम लोग देख चुके थे। वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक इनसाइड के द्वारा जारी की जाती है। एक सौ बत्तीस देश शामिल थे। स्विट्जरलैंड पहले नंबर पर, भारत भारत बहत्तर, सेवेंटी टू। वैश्विक नवाचार सूचकांक तो डाटा व मीडिया कंपनी ब्लूमबर्ग के द्वारा जारी की जाती है। साठ देशों को शामिल किया गया था। दक्षिण कोरिया पहले नंबर पर, भारत को पचासवां नंबर मिला है, भारत को पचासवां। वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी की जाती है। एक सौ तिरपन देश शामिल हैं। आयरलैंड को पहला नंबर मिला है, भारत को कितना? एक सौ बारह, भारत को एक सौ बारह। वैश्विक अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक ये अमेरिकी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर द्वारा जारी किया जाता है। एक सौ तिरपन देश इसमें शामिल थे। यू एस ए पहले नंबर पे है, भारत चालीसवें नंबर पे, भारत चालीसवें नंबर पे है। Ease of doing business index इसे विश्व Bank एवं अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम के द्वारा जारी करता है। विश्व Bank के द्वारा एक सौ नब्बे देशों को शामिल किया गया था। न्यूजीलैंड पहले नंबर पर, भारत तिरसठ तिरसठ, ठीक है। फिर आप देखेंगे वैश्विक ऊर्जा संक्रमण रिपोर्ट, इसे आपका विश्व आर्थिक मंच जारी करता है और एक सौ पंद्रह देशों को शामिल किया गया था। स्वीडन आपका पहले नंबर पे, भारत को चौहत्तर, कितना? चौहत्तर। वित्तीय गोपनीयता सूचकांक इसे टैक्स जस्टिस नेटवर्क के द्वारा जारी किया जाता है। एक सौ तैंतीस देशों को शामिल किया गया। पहले नंबर पर कैमेन द्वीप, भारत का नंबर सैंतालीस, भारत सैंतालीस। वैश्विक सामाजिक गतिशीलता सूचकांक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है। बयासी बयासी देशों को शामिल किया गया था। डेनमार्क का नंबर डेनमार्क का नंबर पहला, भारत छिहत्तर छिहत्तरवें नंबर पर। वैश्वरी वैश्विक भुखमरी सूचकांक, आप अब यहाँ भी समझ लीजिए आप लोग, कंसर्न वर्ल्ड वाइड तथा वर्ल्ड हंगर हेल्प के द्वारा जारी किया जाता है। एक सौ सात देशों को शामिल किया गया था। बेलारूस पहले नंबर पर, भारत चौरानवे नंबर पर। आप लोग आए दिन सुनते रहते हैं कि वहाँ भूख से इतने बच्चों की डेथ हो गई, वहाँ ऐसे परिवारों की भूख से डेथ हो गई, तो आप समझ सकते हैं कि वही तो रिजल्ट रहेंगे ना सामने। तो चौरानवे नंबर पर भारत है, ठीक है। ये हैं आपके जितने भी महत्वपूर्ण इंडेक्स हैं। देखिए महत्वपूर्ण ही कह सकते हैं, सभी को कवर कर पाना आसान भी नहीं होता है। एक बार फिर से आप लोग केवल भारत का नंबर देख लीजिए कि किस इंडेक्स में भारत किस नंबर पर है, ठीक है। बाकी आप लोग खत्म करिए फिर उसके बाद। Global cyber security index twenty twenty one यानी कि दो हज़ार इक्कीस में भारत आपका किस नंबर पर है? भारत दसवें नंबर पर, भारत दसवें नंबर पर, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे आपका ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम index दो हज़ार इक्कीस, तो इसमें भारत बीसवें नंबर पर, भारत बीसवें नंबर पर। सतत विकास रिपोर्ट भारत एक सौ बीस, सतत विकास रिपोर्ट भारत एक सौ बीसवें नंबर पे। वैश्विक शांति सूचकांक, वैश्विक शांति सूचकांक दो हज़ार इक्कीस भारत एक सौ पैंतीस, शांति के मामले में भारत एक सौ पैंतीस, ठीक है। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक भारत तैंतालीस, तैंतालीस, तैंतालीस। तीसरे S D G index India, India index, इसमें आप देखेंगे प्रथम स्थान केरल और अंतिम पर बिहार, ठीक है। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक मध्य प्रदेश पहले नंबर पर, एम पी पहले। वर्ल्ड गिविंग index भारत चौदहवें नंबर पर, भारत चौदहवें नंबर पर। ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट भारत सड़सठवें नंबर पर, भारत सड़सठवें नंबर पर। Prime global cities index Bharat New Delhi किस पे है? बत्तीसवें नंबर पर, बत्तीस। अक्षय ऊर्जा देश का आकर्षण सूचकांक भारत तीसवें तीसरे नंबर पर, भारत तीसरे नंबर पर। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक भारत एक सौ बयालीस, भारत एक सौ बयालीस। Land record services index Madhya Pradesh पहले नंबर पर, मध्य प्रदेश पहले नंबर पर। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट, इसमें याद रखिए शहरों की बात हो तो गाजियाबाद, और अगर सर्वाधिक प्रदूषित राजधानी की बात हो तो दिल्ली। आप सभी जानते हैं कि जब कई कई बार आप लोग न्यूज़ पेपरों में सुनते हैं कि सांस लेना मुश्किल हो रहा है दिल्ली में। और टोटल भारत में अगर वैसे बात करें रैंकिंग में तो तीसरे नंबर पर भारत, तीसरे नंबर पर। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स, इसे आप लोग विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट भी कहते हैं, भारत का एक सौ उनतालीस, भारत किस नंबर पर है? एक सौ उनतालीस। महिला कारोबार और कानून रिपोर्ट, इसमें आप देखेंगे भारत एक सौ तेईसवें नंबर पर, भारत एक सौ तेईसवें number. Hurun India wealth report, तो इसमें याद रखिए सबसे पहले इसमें महाराष्ट्र आपको देखने को मिलेगा टॉप पर, महाराष्ट्र। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक भारत एक सौ इक्कीस, भारत एक सौ इक्कीस। Food based index index report Bharat दूसरे नंबर पर, भारत दूसरे। एशिया प्रशांत व्यक्तिगत सूचकांक, इसमें भारत दसवें नंबर पर, भारत दसवें। कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स इंडेक्स, इसमें भारत छियासी यानी कि छियासीवें नंबर पर, छियासीवें नंबर पर। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स, इसमें आप देखें भारत चारवें नंबर पर, भारत चौथे नंबर पर। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, इसमें आप देखिए कर्नाटक पहले नंबर पर। राज्यों की बात कर रहा हूं, उसी में आप देखेंगे अगर आपको पूर्व पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों में अगर बात करें तो हिमाचल प्रदेश, और केंद्र शासित प्रदेशों में बात करूं तो दिल्ली, ठीक है।
विश्व प्रेस स्वतंत्रता की बात कर चुका हूं। विश्व में स्वतंत्रता ट्वेंटी ट्वेंटी वन, इसमें आपका अट्ठासी है, वो प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है, ये आपका विश्व स्वतंत्रता है, ठीक है, घेराबंदी के तहत लोकतंत्र। तो याद रखिए किसी भी तरह से क्वेश्चन आ सकता है। अट्ठासी। Q S world university ranking, Bharat को एक सौ बहत्तर, भारत की इसमें प्रथम स्थान पर कौन है भारत में? भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान Bombay. Hurun global rich list, तो मुकेश अंबानी आठवें नंबर पर, ठीक है। इंटरनेशनल इकोनॉमिक रेसिलियंस, इसमें आप देखें भारत दूसरे नंबर पर, भारत दूसरे नंबर पर। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक भारत दसवें नंबर पर, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक भारत दसवें नंबर पर। हेनली पासपोर्ट इंडेक्स पचासीवें नंबर पर, भारत पचासीवें नंबर पर, ठीक है। और वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक भारत सातवें नंबर पर, वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक भारत सातवें नंबर। ईज ऑफ लिविंग, इसमें आपका बेंगलुरु पहले नंबर पे और Shimla ease of living index में आपका बेंगलुरु पहले नंबर पे, अंतिम नंबर पर शिमला, ठीक है। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट, इसमें आपका पहले नंबर पर Maharashtra, India justice report Maharashtra पहले नंबर। मानव स्वतंत्रता सूचकांक भारत एक सौ ग्यारह, भारत एक सौ ग्यारह। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक भारत आठवें नंबर पर, भारत आठवें नंबर पर। वैश्विक स्थित जोखिम सूचकांक भारत सेवेंटी सेवन, सतहत्तरवें नंबर पर, ठीक है। मानव पूंजी सूचकांक एक सौ सोलहवें नंबर पर भारत, ठीक है। इंडिया हैप्पीनेस रिपोर्ट, इसमें याद रखिए बड़े राज्यों में आप देखेंगे पंजाब हो गया, छोटे राज्यों में मिजोरम। अगर केंद्र शासित प्रदेशों सबको मिला के करें तो मिजोरम हो गया आपका, और केंद्र शासित प्रदेशों में बात करें तो अंडमान निकोबार द्वीप है, ठीक है। मानव विकास सूचकांक तो याद रखिए एक सौ इकतीसवें नंबर पे। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक एक सौ अड़सठ, भारत का नंबर एक सौ अड़सठ। भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक छियासी, छियासी दो हज़ार बीस का है, ठीक है। वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक तिरपन, क्या है? तिरपन। भ्रष्टाचार के बारे में छियासी और लोकतंत्र में तिरपन। और ये देख चुके हैं विश्व प्रेस सूचकांक एक सौ बयालीसवें नंबर पे है। वैश्विक प्रति प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक बहत्तरवें नंबर पे, भारत बहत्तरवें नंबर पर। वैश्विक नवाचार सूचकांक पचासवें नंबर पर, पचासवें नंबर पर। वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक एक सौ बारह, एक सौ बारह नंबर पर। वैश्विक अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक चालीसवें नंबर पर, किस नंबर पर? चालीसवें नंबर पर। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, एक एक इसमें तिरसठवें नंबर पर भारत तिरसठ। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण रिपोर्ट सेवेंटी फोर चौहत्तरवें नंबर पर भारत। वित्तीय गोपनीयता सूचकांक फोर्टी सेवन सैंतालीसवें नंबर पर। वैश्विक सामाजिक गतिशीलता सूचकांक भारत छिहत्तरवें नंबर पर। याद रखिए ना, याद रखिए बीस दो हज़ार बीस का है, अगर इक्कीस का अपडेट होता है तो आप लोग अपडेट कर लीजिएगा। वैश्विक भुखमरी सूचकांक चौरानवे नंबर पर, किस पे? चौरानवे नंबर पर हमें, ठीक है। और इक्कीस का जब आएगा तो उससे आप लोग अपडेट होते रहना। तो ये है आपके कुछ सूचकांक, और इतना क्लियर है कि एक दो क्वेश्चंस आराम से आएंगे आपके, तो इन्हें आप लोग याद रख लीजिए जिस तरह से भी आपको याद रखना है। मुझे तो लगता है एक से दो बार अगर ध्यान से सुनते हैं, देखते हैं तो आराम से याद हो जाएगा, ठीक है।